यह पहला सत्र हुआ था उसके आखिर में एस संसत ने एक बहुती गर्मापुर्ण फैसला लिया था और वो फैसला था नारी शक्ति बंदन अधिनियम और उसके बाद 26 जन्वरी को भी हमने देखा किस प्रकार से देश ने कर्तव्य पत पर नारी शक्ति के सामर्थ को नारी शक्ति के सावर्य को नारी शक्ति के संकल्प की शक्ति को अनुभव किया और आज बजेट सत्र का आरंब हो रहा है तब राश्पति द्रवपुदी मुर्वुजी का मारदर्शन और कल निर्मला सितारा मन्जी के द्वारा इंट्रिम बजेट एक प्रकार से ये नारी शक्ति के साक्षातकार का परवा है साथियों मैं आशा करता हूँ कि गत दस वर्ष में जिसको जो रास्ता सुजा उस प्रकार से संसद में सब ने अपना अपना कार्य किया लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा आज जब आखरी सत्र में मिल रहे है तब जरूर आत्मन निरिक्षण करेंगे कि दस साल में उन्होंने क्यों किया अपने संसदी ख्षेत्र में भी सो लोगों को पूछ ले किसी को याद नहीं होगा किसी को नगम भी पता नहीं होगा जिन्होंने इतना हुड़दंग हो अल्ला किया होगा लेकिन विरोध का स्वर्थ तीखा क्यों नहीं हो आलोचना तीखी से तीखी क्यों नहीं हो लेकिन जिसने सदन में उत्तम विचारों से सदन को नभानमित किया होगा उनको बहुत बड़ा वर्ग आज भी याद करता होगा आने वाले दिनों में भी जब सदन की चर्चाएं कोई देखेगा तो उनका एक एक शब्द इतिहास की तवारीख बन करके उजागर होगा और इसलिए जिन्होंने भले विरोत्का किया होगा लेकिन बुद्धी प्रतिभाः का दर्शन कराया होगा देश के सामान ने मानवी के हीतों का कंसन दिखाया होगा हमारे खिलाब तीखे से तीखी प्रतिक्या की होगी उसके बावजुद भी मैं अवश्य मानता हूँ कि देश का एक बहुत बड़ा वर्क लोग तंत्र पेमी सभी लोग इस व्यहवार की सराना करते होंगे लेकिन जिनोंने सिर्प और सिर्प नकारात्मक्ता, हुर्दंग, शरारत्पुन वहवार ये जो किया होगा उनको शायद ही कोई याद करे लेकिन अब ये बजेट सत्र आउसर है पश्याताप का भी आउसर है कुछ अच्छे फुट्प्रिम छोड़ने का भी आउसर है तो मैं ऐसी सभी मान्य साउसदों से आगर करूँगा कि आप इस अवसर को जाने मत दीजिए उत्तम से उत्तम परफॉर्म कीजिए देश हित में उत्तम से उत्तम अपने विचारों का लाप सदन को दें और देश को भी उत्साव और मंग से भर दें मुझे भी स्वास हैं आप तो जानते ही हैं कि जब चुनाव का समय निकट होता है तब आम तोर पर पूर्ण बजट नहीं रखा जाता है हम भी उसी परंपरा का निर्भा करते हुए पूर्ण बजट नई सरकार बनने के बाद आपके समक्ष लेकर के आएंगे इस बार एक दिशान निर्देशक बाते लेकर के देश की वित्नमंत्री निर्भाला जी हम सब के सामरे कल अपना बजट पेश करने वाली है साथियों मुझे विश्वास है कि देश नित्य प्रगति की नई नई उचाईयों को पार करता हुआ आगे बढ़ रहा है सर्वस परसी विकास हो रहा है सर्वांगिन विकास हो रहा है सर्वस समावेशक विकास हो रहा है यह यात्रा जनता जनारदन के आशिरवात से दिरंतर वनी रहेगी इसी विश्वास के साथ फिर आप सभी को मेरा राम राम पंतप्रधान नरेंद्र मूदी यान्ने पत्रकारानशी संवाल सादलेला आहे आज राश्ट्रबती द्रोपदी मुर्मू या संसदेला मार्गदर्शन करणा राहे आतापरेंत संसदेवर्ती घातलेला गुंधला वर्ती पशात आपाची विरुदकानना संधी आहे असही पंतप्रधान नरेंद्र मूदी यान्ने भटलेला आहे आज पासुझ संसदेशा अर्थसंकल्पी अधिवेशनाला सुरुवात हुतिये आनित्याज साथी पंतप्रधान नरेंद्र मूदी सद्या संसद परिसरा मधी दाखल सलिलेद ABP माजा उगडा डोले बगा नीट